कई बर बहुत दिराशा होती है कि बारबर प्रयास करने पर भी प्रेग्नेंसी नहीं रोग रही है तो कुछ ऐसे टेस्ट है जो आपको कराने चाहिए अगर सीमन रिपोर्ट सीमन पैरामेटर्स अच्छे है नॉर्मल है तो भी कराई जा सकती है और सीमन पैरामेटर्स वजहों से स्पॉर्म का जेनेटिक मिटीरियल खराब हो जाता है टेस्ट कौन सा होता है करवाना चाहिए नहीं करवाना चाहिए और अगर करवाया है डिने फ्रेग्मेंटेशन की प्रॉब्लम आपके साथ है तो फिर न्यूट्रिशिन और लाइफ स्टाइल की कौन सी रेम बहुत सारी बिवर्स जानना चाहते थे कि दिने फ्रेग्मेंटेशन का क्या समाधान हो सकता है डाइट-एन लाइफ स्टाइल से तो डाइट-एन में इसके अमेजिंग स्टाइल में बढड़ते हैं आगे समझते हैं Aight डिने फ्रेग्मेंटेशन की झांच कोड करके आपके सीमन रिपोर्ट जो आती है उसमें आपके डॉक्टर लिखते हैं और वो होता है अगर स्पॉम पैरामीटर्स नॉर्मल है तब भी अनेक्सप्लेंड इंफर्टिलिटी अगर है तो यह टेस्ट करवाया जाता है और अगर सीमन पैरामीटर्स अच्छे नहीं है तो ऐसी कंडेशन में क्या करें अगला कदम आपको क्या उठाना है वो हम अब समझते हैं DNA आज की समय की बहुत बड़ी प्रॉबलम बढ़ती जा रही है यह प्रॉबलम बढ़ी प्रॉबलम बनती जा रही है क्यूं क्योंकि लाइफ स्टाइल की वज़ा से होता है जब बो बड़ता है बॉड़ी पे इवन जो अल्कोछ और स्मुक नहीं भी ले रहे हैं लेकिन इन्वार्मेंट में जितना प्लास्टिक फैला हुआ है और जितने टॉक्सिन एयर में जो पॉल्यूशन है तो उससे हम सभी की बॉड़ी पर ऑक्सिडेटिव स्ट्रेस और वो ऑक्सिड करेंगी जिनेटिक मिटीरियल है उसको खराब होने से बचाएंगी आपको रोज इस्तमाल करना है क्योंकि टिप्स हैं ही इतनी आसान जब आती है ऑक्सिडेटिव स्ट्रेस की तो वहीं उसका स्लूशन जो न्यूट्रिसन साइंस में बताया गया है वह है एंटी ऑक्सिडे आती हैं तो इसको लेने से बॉडी में जो ऑक्सिडेटिव स्ट्रस है वो कम हो जाता है स्पॉम की क्वालिटी बढ़ती है स्पॉम का जेनेटिक मिटीरियल प्रोजेक्टेड रहता है वह खराब नहीं होता और कंसेप्शन इजी हो जाता है तो आपको क्या करना है लाइफ विटेमिन दी होगा और और भी कई चीज़ें हो सकती है जो एंटी ऑक्सिडेंट ग्रुप से आती है लेकिन सप्लिमेंट आप लें वो भी ज़रूरी है क्योंकि DNA फ्रेग्मेंटेशन प्रॉब्लम है तो आपको सप्लिमेंट भी चाहिए नैच्रल में अपसर सजिस्ट करत होता है जितने भी सीट्स और नट्स है इनमें बहुत अच्छी मात्रा में होता है उसमें भी चिकपीस काबली चैने छोले जिनको कहते उनमें भी होता है तो इन चीज़ों को खाने में अड़ कर दीजिए अगर DNA फैग्मेंटेशन की प्रॉब्लम है तो जो भी मैं आइटम बता रही हूं उन सब को अपने सुबर से रात तक के खाने में आप प्लेस करें बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे कम से कम दो से तीन महीने फॉलो करें फिर टैस्ट रिपीट करा है आपको बहुत अच्छे रिजल्ट लेंगे दूसरी चीज है सेलेनियम सेलेनियम अगर एक ब्राजील नट आप डेली खा लेते हैं तो रोज की सेलेनियम की जरूरत आपकी पूरी हो जाएगी तो ब्राजील नट आप उनलाइन पर्चेस कर सकते हैं डेस्क्रिप्शन में कई चीजों के मैं लिंक देती हूं जो कि आपके लिए उप्योगी हो सकते हैं इसक के अलावा सीड्स और नट्स बहुत अच्छे से यूज करें डेली दो चम्मत सीड्स और नट्स कि उसमें विटमिन E होता है कुछ इंपॉर्टिन भी होते हैं तो विटमिन E की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अखरोट है सीड्स और नट्स पे मेरे स्पेशल वीडियो है छह तरह के स्पेशल सीड्स कौन से हैं और इनको डेली आप टोटल अगर मिक्स करके लेते हैं तो दो चम्मत सीड्स मिक्स आप डेली खा सकते हैं तो मार्केट में रोस्टेइड डेडी टुईट टाइप से अवलेबल होता है आप डारेक्ट पर्चेस करें और कंजी उपर आपका टाइम भी इसमें नहीं जाएगा अगली इंपॉर्टेंट बात है टोमैटो और पॉमग्रेनिट अनार और टोमैटो इन पर बहुत ही अच्छे रिसर्चेस हुए हैं और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि यह बहुत आसान भी है टोमैटो यूज करने से औ अनार को यूज करने से आठ हकते में रिजल्ट में इंप्रूवमेंट आने लग जाता है तो DNA फ्रेग्मेंटेशन की प्रॉब्लम है स्पॉर्म पारामीटर में गड़बड़ है तो टोमैटो कोक्ड़ फॉर्म में वह हमें ज्यादा बेनिफेट करेगा आप हमेशा पूछ करेंगे ताकि आपको हेल्प मिले आप फटा-फट दस मिर्ट में इंस्टिंट घर में टोमैटो सुप कैसे बना सकते हैं इसके अलावा अनार का सेवन्स शुरू कर दें कुछ एक्सराइस ऑक्सिडेटिव स्ट्रस को कम करने में हल्प करेंगी इसलिए डेली वाक करें साइ करेंगे तून तेक करेंगे बाइ